आज हम बात करेंगे ब्रोंकल ASTHMA के बारे में कि कई बार आपने देखा है कि लोगों को ब्रोंकाइटिस हो जाता है, ब्रोंकल ASTHMA हो जाता है, आपके जो ब्रोंक्यूल्स हैं, जो आपके लंग्स हैं, उसमें इन्फ्लामेशन, स्वेलिंग आ जाती है और ये स्वेलिंग बहुत ज़्यादा ट्रिगर करती है, इन्फेक्शन ट्रिगर करता है, आपको खांसी के रूप में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। खांसी के साथ कई बार इरिटेटिंग कफ के साथ साथ आपको फीवर होता है और मॉर्निंग इवनिंग ये आपको ज़्यादा डिस्टर्ब करता है, ज़्यादा परेशान करता है। तो यदि आपको लगातार खांसी होती है, आपको जुकाम के बाद खांसी हो गई है या कोई इन्फेक्शन के बाद ये आप फील करते हैं, तो फिर आपको ब्रोंकल ASTHMA हो सकता है, ब्रोंकल एलर्जी हो सकती है, ब्रोंकाइटिस हो सकता है जिसे हम कहते हैं। देखो, generally bronchitis bronchial asthma trigger करता है। बहुत सारे लोगों को exercise से हो सकता है, बहुत सारे लोगों को डस्ट के एक्सपोजर से हो सकता है, बहुत सारे लोगों को पॉलन्स यानी फूल के एक्सपोजर से हो सकता है, बहुत सारे लोगों को exercise इंड्यूस ASTHMA होता है, उससे भी ट्रिगर हो जाता है, और बहुत सारे लोगों को टोटली एक इन्फेक्शन होता है, ब्रोंकल, आपका जो ब्रोंकल ASTHMA जिसे हम कहते हैं, ब्रोंकाइटिस जिसे हम कहते हैं। तो आखिर ये आ, क्यों होता है और इसको कैसे मैनेज करें? देखो, ब्रोंकल ASTHMA बहुत कॉमन है, ब्रोंकाइटिस बहुत कॉमन है इंडियन सेटअप में कि यदि आपने कोई आउटसाइड एक्सपोजर हुआ, बहुत ज़्यादा डस्टी इन्वायरमेंट, बहुत ज़्यादा ऑयली इन्वायरमेंट, या फिर आपने ऐसा फूड या वाटर लिया कि जो बहुत इन्फेक्टेड था, या रेफ्रिजरेटर फूड आपने लिया कि जो कि बहुत ज़्यादा मतलब फ्रेश नहीं था, तो उसके कारण हो सकता है। दूसरे फिर ये रीज़न रहते हैं कि इसमें जनरली होता क्या है कि ब्रोंक्यूल्स पूरे आपके स्वेल्ड कर जाते हैं, इरिटेट होते हैं। जैसे ही थोड़ा सा भी ट्रिगर होगा, एक्सपोज्ड आप करेंगे, उससे आपको एकदम ट्रिगर हो जाती है खांसी और काफ़ी परेशान करती है। बहुत सारे लोगों में इनहेलर कुछ हद तक मदद करते हैं। रोटा कैप या इनहेलर आप ले सकते हैं या फिर स्टीम इनहेलेशन। वैसे नेबुलाइजेशन से फ़ायदा होता है आपको, और there are some anti allergic medicines and bronchodilator like Asthalin या मतलब Deriphyllin type of the medicine आप ले सकते हैं, और कोई एंटी एलर्जिक आप नाइट में ले लें तो उससे आपको फ़ायदा होगा। बट ब्रोंकल ASTHMA वाले लोगों को कई बार देखा जाता है कि सिम्टम्स प्रोलॉन्ग कर जाते हैं, तो थ्री फोर वीक्स तक भी सिम्टम्स रह सकते हैं। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पूरा एरिएशन रखें, स्टीम इनहेलेशन करें, गार्गिल करें, सूप पिएँ, अच्छी नींद लें, plenty of rest is very much needed. और उसके साथ ट्रिगर होने से बचें, धूल धुआं का जो एक्सपोजर है उससे आप बचें। मॉर्निंग इवनिंग का जो आप बहुत ज़्यादा, यदि सर्दी है या फिर बहुत डस्टी एक्सपोजर है तो उससे आप अपने को बचाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद है कि आपको कुछ फूड में कुछ बेसिक चीज़ें हैं, फूड जो आपको मदद कर सकते हैं। इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने वाले आप फूड का चुनाव करें, जैसे कि आपका जिंजर है, जिंजर कंटेन आप सूप पी सकते हैं, जिंजर कंटेन चाय आप ले सकते हैं। आ, दूसरा मतलब सूप आप पिएँ, आप जितनी भी लेमन टी या फिर ग्रीन टी या फिर जिंजर टी, ये आपको मदद करेगी। 3 टू 4 लीटर लिक्विड इनटेक रखें, हरी सब्जियां आप खाएं अच्छे से, स्टीम इनहेलेशन करें, आ, ये आपको मदद करेगा। लेकिन यदि आपके सिम्टम्स ट्रिगर करते हैं तो आपको फिर एंटी एलर्जिक और कोई ब्रोंकोडायलेटर के साथ साथ कोई इनहेलर भी लेना पड़ेगा कुछ दिन के लिए। लेकिन जैसे ही आप ये ट्रीटमेंट प्रोलॉन्ग करेंगे तो आफ्टर 3 टू 5 डेज़ आपके सिम्टम्स सप्रेस हो जाएंगे और आप बेटर फील करेंगे। लेकिन यदि बार बार आपको ब्रोंकल अस्थमा या सांस की दिक्कत होती है, सांस में घुटन, अचानक खांसी आना, सांस खींच के लेना, डिफ़िकल्टी इन ब्रीथ, तो फिर ये आपको एक बार डॉक्टर को विज़िट करना चाहिए, जिससे कि डॉक्टर फिर आपका एक प्रॉपर डायग्नोसिस बनाएंगे और उसके बाद आपका जो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट और प्रोफाइलैक्सिस ट्रीटमेंट आपको दिया जाएगा। यदि प्रिवेंटिव मेजरमेंट की ज़रूरत है तो देयर आर सम इनहेलर्स जो 3 महीने के लिए दिए जाते हैं या रोटा कैप पाउडर फॉर्म में, उससे फिर आपको काफ़ी फ़ायदा होता है। Thank you very much and take care yourself.